नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
गैंगस्टर पर लगाम कसने की रणनीति तैयार। Jharkhand पुलिस के लिए चुनौती बने आपराधिक गिरोहों के खिलाफ ठोस रणनीति के तहत कार्रवाई करने के लिए डीजीपी की अध्यक्षता में Jharkhand पुलिस मुख्यालय में एक हाई लेवल मीटिंग हुई। इस बैठक में राज्य के सभी जिले के पुलिस अधीक्षक समेत बड़े अधिकारी शामिल हुए। बता दें, Jharkhand में हाल के दिनों में बड़ी आपराधिक घटनाओं को देखते हुए DGP Ajay Kumar Singh high level समीक्षा बैठक पुलिस मुख्यालय में की। पुलिस मुख्यालय में हुई बैठक से बाहर आए गृह सचिव अविनाश कुमार ने कहा है कि जल्द से जल्द बड़े अपराधियों को राज्य से बाहर भी शिफ्ट किया जा सकता है। पंजाब जैसे राज्यों में लोकल जैमर बेहद अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, उन्हें Jharkhand में भी प्रयोग में लाया जाएगा। गृह सचिव अविनाश कुमार ने कहा है कि सरकार का पूरा जोर संगठित आपराधिक गिरोह के खात्मे पर है। नक्सल पर नकेल कसा गया है। अब सरकार का यह निर्देश है कि हर हाल में संगठित आपराधिक गिरोह का सफाया हो। पुलिस अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि हर हाल में सभी गैंग्स पर नकेल कसे। जेल से चल रहे आपराधिक गिरोह पर भी नकेल कसने की विशेष तैयारी की गई है। Cm Hemant के डुमरी पहुंचने से पहले बदमाशों ने फाड़े बैनर पोस्टर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार की दोपहर एक बजे डुमरी केबी हाई स्कूल के मैदान में आयोजित परिसंपत्ति वितरण समारोह में भाग लेने वाले हैं। इसके अलावा करोड़ों की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। इसकी तैयारी में प्रशासन कई दिनों से जुटा है। इसी बीच कार्यक्रम से 12 घंटे पहले असामाजिक तत्वों ने डुमरी बेरमो पथ के किनारे लगे मुख्यमंत्री के पोस्टर और बैनर को फाड़ दिया। बता दें, मंगलवार रात की इस घटना से प्रशासन सकते में है। उग्रवाद प्रभावित डुमरी के घुटवाली क्षेत्र में सीएम के एक से दो नहीं बल्कि कई पोस्टर बैनर को फाड़े गए। पोस्टर बैनर फाड़ने की सूचना पर अधिकारी पहुंचे और पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है। डीसी नमन प्रियेश लकड़ा ने डुमरी एसडीएम प्रेमलता मुर्मू, एसडीपीओ मनोज कुमार से घटना की जानकारी भी ली है। कोरोना के दौरान जान गंवाने वाले कर्मियों के आश्रित 31 जुलाई तक बीमा के लिए कर सकते हैं आवेदन। कोरोना काल में सेवा के दौरान जिन कर्मियों की मौत हुई उनके परिजन और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत बीमा के दावे के लिए 31 जुलाई 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग ने इस संबंध में 12 जुलाई को ही पत्र जारी कर दिया है। जारी लेटर के अनुसार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के अंतर्गत बीमा के दावे का निष्पादन की तारीख को बढ़ाकर 31 जुलाई 2023 तक कर दी गई। बता दें कि पहले आवेदन की समय सीमा 15 जनवरी 2023 ही तय की गई थी। इस बाबत Jharkhand ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन समिति के अभियान निदेशक आलोक त्रिवेदी ने बताया कि बीमा के दावे से संबंधित आवेदन चेक लिस्ट के अनुसार सभी दस्तावेज और उपायुक्त द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र संबंधित जिले के सिविल सर्जन के माध्यम से अविलंब उपलब्ध कराया जाए ताकि the new insurance company limited को भेजा जा सके।
Jharkhand के टीचर ने चौदह बच्चे के माथे से मिटाया तिलक। Jharkhand के रामगढ़ जिला स्थित एक स्कूल में टीचर द्वारा बच्चों के माथे से तिलक मिटाए जाने से बवाल मच गया है। बता दें, हिंदू संगठनों ने घटना पर कड़ी आपत्ति जताते हुए शिक्षिका से माफी मांगने को कहा। मामला रामगढ़ जिला स्थित Gandhi memorial plus two high school का है। यहाँ स्कूल की पीटी टीचर दीपाली ने अपने पीरियड में बारहवीं कॉमर्स के चौदह बच्चे जिन्होंने अपने माथे में तिलक लगाकर पहुंचे थे, उनके माथे से जबरन उनका तिलक को मिटवा दिया। जब मामला हिंदू संगठन तक गया तो इसका विरोध किया गया। इस दौरान बजरंग दल सुरक्षा प्रमुख दीपक मिश्रा के अगुवाई में करीब दर्जन भर लोग स्कूल के प्रधानाध्यापक संतोष कुमार से उनके कार्यालय में मिले। इस दौरान उन्होंने प्रधानाध्यापक से मिलकर इस मामले का विरोध किया है। Jharkhand की स्वर्ण रेखा नदी आज भी उगलती है सोना। जमशेदपुर की जीवन रेखा स्वर्ण रेखा नदी के नाम से ही पता चलता है कि इसके गर्भ में सोना छिपा है। स्वर्ण रेखा वर्षों से कई गांव के दर्जनों लोगों की आजीविका का माध्यम बना हुआ है। बता दें, वर्षों से इस नदी के बालू से सोना निकलता जा रहा है, जो आज भी जारी है। भूवैज्ञानिक सह भूतत्व विभाग के सहायक निदेशक पूर्वी सिंहभूम करुण चंदन ने बताया है कि स्वर्ण रेखा नदी कई चट्टानों से होकर जंगल व पहाड़ों के बीच से गुजरती है। पानी के घर्षण से चट्टानों में पाए जाने वाले सोने के कण निकलते हैं और बालू के साथ मिलकर नदी में समा जाते हैं। इसी नदी में सोने की उपलब्धता का बड़ा कारण ब्रिटिश काल से ही सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल से सटे रुदिया गांव में भारी मात्रा में सोने का भंडार होना है। फॉर्म भरवाने गई छात्रा को बेहोश कर टीचर ने किया दुष्कर्म। हजारीबाग के दारू थाना क्षेत्र के मध्य विद्यालय दारू बाला के सहायक शिक्षक मुकेश कुमार पर एक चौदह वर्षीय नाबालिग छात्रा के साथ छेड़छाड़ व दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। इस हरकत से आहत छात्रा ने शनिवार को घर में रखे सेल्फास की गोली खाकर अपनी जान देने की प्रयास किया। हालांकि घटना पाँच दिन पहले की है और छात्रा के स्वस्थ होने के बाद फर्द बयान के आधार पर दारू थाना में शिक्षक के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई। आरोप है कि शिक्षक ने उस समय छात्रा को अपना शिकार बनाया जब वह फॉर्म भरवाने उसके घर आई। मां ललिता देवी के अनुसार शिक्षक ने उस पर स्प्रे छिड़क कर बेहोश कर दिया गया और फिर उसके साथ गलत काम किया गया। धनबाद में जमीन खाली करने का नोटिस मिलने पर शहरवासियों में उबाल। सिंदरी स्थित fertiliser corporation of India limited की जमीन पर बसे लोगों को वहां से हटने का नोटिस मिलने के बाद शहरवासी उबल पड़े। मंगलवार को सिंदरी शहर की जनता ने एकजुट होकर एफसीआईएल के प्रशासनिक भवन का घेराव किया और नोटिस वापस लेने की मांग की। विरोध में सिंदरी बाजार की दुकानें बंद रही, वहीं वाहनों का परिचालन भी न के बराबर हुआ। शहर के निजी विद्यालय आदि भी बंद रहे। आंदोलन का नेतृत्व जनता श्रमिक संघ के संयुक्त महामंत्री लक्की सिंह कर रहे थे।
बाद में सात सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल की कंपनी प्रबंधन से वार्ता हुई। इसमें लिए फैसले के बारे में एफसीआईएल के संपदा अधिकारी देवदास अधिकारी ने लोगों को खुद बाहर आकर बताया। उन्होंने भीड़ को संबोधित करते हुए कहा कि नोटिस बंट जाने के बाद पीपी एक्ट के तहत कोर्ट की प्रक्रिया नहीं रोकी जा सकती, लेकिन आगे किसी और को नोटिस जारी नहीं किया जाएगा। Jharkhand के स्कूलों में 2025 तक बदलेगी किताबें। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में 2025 से नई शिक्षा नीति के अनुरूप कक्षाएं चलेंगी। इसमें इसी अनुसार पाठ्य पुस्तकें भी बदलेगी। केंद्र सरकार अगस्त तक नेशनल फ्रेमवर्क जारी करेगी, जिसके बाद राज्य सरकार को भी इसी अनुरूप पाठ्यक्रम तैयार करना होगा। Jharkhand को 2024 तक नए सिलेबस के अनुसार पाठ्यक्रम तैयार करना होगा, जिसे 2025 में अप्रैल से शुरू होने वाले नए शैक्षणिक सत्र से लागू किया जा सके। बता दें, नई शिक्षा नीति में बारहवीं कक्षा तक के शिक्षा को स्कूली शिक्षा में शामिल किया गया है, लेकिन इसे अलग अलग बांटा गया। पहले पाँच साल में प्री प्राइमरी स्कूल के तीन साल होंगे, जबकि पहली व दूसरी के लिए दो साल फाउंडेशन स्कूल होंगे। इसके बाद तीसरी से पाँचवीं के तीन साल प्राइमरी में आएंगे। रांची हावड़ा वंदे भारत के शेड्यूल पर आया अपडेट। Jharkhand से बहुत जल्द दूसरी वंदे भारत ट्रेन का परिचालन शुरू हो जाएगा। रेलवे रांची हावड़ा वंदे भारत ट्रेन का परिचालन जल्द ही शुरू करने जा रहा है। फिलहाल इस ट्रेन की टाइमिंग को लेकर अधिकारियों में मंथन जारी है। इसी सिलसिले में रांची हावड़ा वंदे भारत ट्रेन का नया शेड्यूल जारी किया गया। बता दें, नई टाइमिंग के मुताबिक यह ट्रेन रांची स्टेशन से सुबह पाँच बजकर बीस मिनट पर खुलेगी और दोपहर ग्यारह पचपन पर हावड़ा पहुंच जाएगी। वहीं ट्रेन का पहले भी एक शेड्यूल जारी किया गया था। पुरानी टाइमिंग में इस ट्रेन को हावड़ा से सुबह आठ बजे रवाना होना था और यह दोपहर बारह पचपन पर रांची रेलवे स्टेशन पर पहुंचती। नई टाइमिंग के मुताबिक रांची हावड़ा वंदे भारत ट्रेन दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर हावड़ा स्टेशन से रवाना होगी और रात को दस बजकर दस मिनट पर रांची पहुंचेगी। डीएसपी और दरोगा को गोली मारने वाला बॉबी साव गिरफ्तार। रामगढ़ जिले के पतरातू में एटीएस डीएसपी नीरज कुमार और पतरातू थाने के दरोगा सोनू साव को गोली मारने वाले कुख्यात अपराधी बॉबी साव को एटीएस ने धर दबोचा है। सोमवार देर रात एटीएस डीएसपी पर बॉबी साव सहित चार अपराधियों ने घात लगाकर हमला किया था। डीएसपी नीरज को इस गोलीबारी में पेट में गोली लगी थी, जबकि दरोगा सोनू को जांघ में। बता दें, दोनों का रांची के एक निजी अस्पताल में फिलहाल इलाज चल रहा है। बॉबी साव की गिरफ्तारी की खबर की पुष्टि एटीएस अधिकारियों ने की है। Jharkhand के शिक्षकों ने राष्ट्रपति सम्मान के लिए नहीं किया आवेदन। राष्ट्रपति के हाथों शिक्षक दिवस के मौके पर सम्मानित होने की चाह सभी शिक्षकों की रहती है। यह सम्मान अपने आप में गौरव का विषय होता है, मगर दुखद पहलू यह है कि Jharkhand के शिक्षकों ने इस साल इससे मुंह मोड़ लिया है। बता दें, शिक्षक इस बार राष्ट्रपति सम्मान से वंचित रह जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख 15 जुलाई थी। इस दिन तक Jharkhand के किसी शिक्षकों ने आवेदन नहीं किया था।
इस वजह से 5 सितंबर को मिलने वाले राष्ट्रीय पुरस्कार से Jharkhand के सरकारी स्कूल के शिक्षक के वंचित होने की आशंका बढ़ गई है। बता दें, राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने 23 जून को ही पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया था। बाबूलाल ने हेमंत सोरेन और अरविंद केजरीवाल पर किया तंज। Jharkhand के बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी झामुमो और महागठबंधन पर लगातार हमलावर रहे हैं। अब जबकि हेमंत सोरेन और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल बेंगलुरु में एक साथ दिखे तो उन्होंने तंज करने का मौका नहीं छोड़ा। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर उनकी तस्वीर शेयर कर लिखा, केजरीवाल हेमंत सोरेन से पूछ रहे होंगे, कुछ दिन बाद आप होटवार और हम तिहाड़ में तो नहीं होंगे। बता दें, विपक्षी दलों की बेंगलुरु में बैठक के बाद उन्होंने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है। हालांकि इस बैठक पर पीएम मोदी और बीजेपी के अन्य नेता लगातार हमलावर हैं। धन्यवाद।